नमस्कार, मैं Neeta Sharma. सबसे पहले तो आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हम लेकर के आए हैं आपके लिए व्रत की रेसिपी, जिसमें हम आलू का भी इस्तेमाल नहीं करेंगे और बहुत ही कम तेल में बनाएँगे। इस रेसिपी में हम खीरे का इस्तेमाल करेंगे। चलिए तो फिर स्टार्ट करती हैं। जल्दी से बन जाती है और खाने में भी स्वादिष्ट लगती है। चलिए तो शुरू करें।
रेसिपी बनाने के लिए चाहिए हमें खीरा। सबसे पहले खीरे को धो लेते हैं अच्छे से और इसे हम दो भागों में बांट लेंगे। इसके जो पीछे का हिस्सा होता है इसे हम काट देंगे। खीरे में अक्सर क्या है, कई बार कड़वापन होता है, तो उस कड़वापन होने के कारण हमारी रेसिपी में कड़वापन आ जाएगा, तो इसलिए हम इसके पीछे को हिस्से को काट देंगे और इसे एक साइड में रख देते हैं। और लेते हैं एक छिलनी। छिलनी से खीरे को सबसे पहले हम छील लेंगे। छीलने के बाद इसको हम कस करेंगे। तो छिलनी से इस तरह से हमने इसको छील लिया है। अब मोटी वाली हम किसनी लेते हैं। बहुत ज़्यादा बारीक किसनी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, थोड़ा सा मोटा रहेगा तो उसमें खीरे का भी स्वाद आएगा। एक बर्तन लेते हैं, जिस बर्तन में आपको इसको बनाना है आप उसी तरह का बर्तन ले लीजिए। अब इसे हम कस कर लेंगे। देखिए इस तरह से हमने सारे खीरे को कस कर लिया है। अब बाकी का मटेरियल इसमें हम डालते हैं। तो लेते हैं हम 100 ग्राम करीब कुट्टू का आटा, यानी कि 50 ग्राम के करीब खीरा था तो 100 ग्राम करीब हमने कुट्टू का आटा लिया है। कुट्टू के आटे की जगह आप सिंघाड़े का आटा भी ले सकते हो या फिर मखाने की जो ठुर्रू होती है उसका भी आटा बनता है, उसे भी आप ले सकते हो। ये मैं व्रत के लिए बना रही हूँ, इसलिए व्रत का ही आइटम डालूँगी। लेते हैं बारीक कटी हुई हरी धनिया, बारीक कटी है हरी मिर्च और थोड़े से लेते हैं हम मूंगफली के दाने। इन्हें हमने पहले से भूंज करके और कूट के लिया है। बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे, बस हल्का सा से हम कूट लेंगे। मूंगफली के दाने डालने से और भी टेस्टी रेसिपी बनती है। तो अब लेते हैं हम एक कटोरी करीब दही, यानी कि 50 ग्राम के करीब दही। 50 ग्राम मैंने दही भी इसमें डाल दिया है। बहुत ज़्यादा खट्टा दही नहीं लेना है, बस हल्का सा खट्टा रहेगा। एक चुटकी करीब लेते हैं हम खाने वाला सोडा होता है जो, उसका इस्तेमाल करेंगे। इसकी जगह पे आप बेकिंग पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और लेते हैं हम स्वाद के अकॉर्डिंग नमक। मैं इसको व्रत के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैं व्रत का आइटम डाल रही हूँ। अगर आप ऐसे भी खाना चाहते हो तो और भी वेजिटेबल मिला सकते हो या फिर लाल मिर्च का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो और वैसे ही बना सकते हो इसको। अब इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी और पड़ेगा तो हम क्या करेंगे, बिल्कुल टेबल स्पून जो अपनी होती है उसके आधे टेबल स्पून करीब इसमें हम पानी का भी इस्तेमाल करेंगे। बहुत ज़्यादा गीला इसको नहीं करेंगे, नहीं तो हमें ये रेसिपी बनाने में बहुत दिक्कत हो जाएगी और ये अच्छे से नहीं उठ पाएगी। तो आधी चम्मच करीब इसमें डाल देते हैं हम पानी और पानी डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिला लेंगे।
चम्मच से इसी तरह चला के अच्छे से मिला लेना है। पतला सा एक डो एकदम घोल बना करके हमें तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, बस इस तरह से हम इसको बना लेंगे। देखिए बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं। इसको हम एक साइड में रख देते हैं। अब चूल्हे पर रख देते हैं हम तवा को। मैं यहाँ पे नॉन स्टिक तवे में बना रही हूँ, सादा तवे में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हो, उस पर भी बहुत अच्छे तरीके से बन जाती है। तवे पर लगा देते हैं थोड़ा सा oil और एक चम्मच की सहायता से हम इसको इस तरह से तोड़ते जाएंगे, इस तरह से इसको बनाते जाएंगे। बस एक एक चम्मच डालते जाएंगे। इसके करीबन पाँच टिक्की, जो इस तरह से आलू की टिक्की बनती है उस तरह से हमारी यहाँ पे चार टिक्की बन जाएंगी। ये खाने के साथ साथ हमारे लिए पौष्टिक भी रहती है और ये स्वादिष्ट भी लगती है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाना और व्रत के लिए बहुत ही अच्छा विकल्प है। आप इसे ज़रूर बना करके खा लीजिए खाना। थोड़ा सा सेकने के बाद अब इसको हम पलट लेंगे। तो एक लेते हैं हम कलछी। आप इसको चेक कर लीजिए, बस इस तरह से हो जाए तब इसको हम पलट लेंगे। बहुत ही आसानी से उठ जाती है। बस एक कलछी की सहायता से इसको हम पलट लेंगे कि देखिए कितना बढ़िया सा कलर आ गया है और ये आराम से सिक भी गई है। अब थोड़ा सा हम दूसरी साइड भी इसको सेंक लेंगे। देखिए कितने बढ़िया से सिक चुकी है। आप इसको दही से भी खा सकते हो, चटनी से भी खा सकते हो। आप जिस तरह से इसे पसंद करते हो उस तरह से आप इसको खा सकते हो। अब इस दोनों तरफ भी अच्छे से सिक चुकी है। अब इसको हम प्लेट में निकाल लेते हैं। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है। हमारी खीरे की टिक्की बन करके तैयार हो चुकी है। आप भी इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक और शेयर करना ना भूलें, ताकि मैं और भी इस तरह से वीडियो बना करके आपको दिखाती रहूँ।